हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Equity Market पे। और आज जिस कंपनी के ऊपर हम डिस्कस करेंगे उसका नाम है Zomato Limited। अभी रिसेंटली ही आईपीओ आया था इसका और सेवेंटी सिक्स रुपीज़ के इसका आईपीओ आया था। और चलिए स्टार्ट करते हैं। ज़ोमैटो जो है वो स्टार्ट हुआ था 2008 में, अब से कोई तेरह साल पहले। और इसकी जो पेरेंट कंपनी है वो इन्फो एज है, जो कि स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, आप सभी जानते होंगे। नंबर ऑफ़ एम्प्लॉय जो हैं वो अप्रॉक्सीमेट पाँच हज़ार के आसपास हैं। और अब जानते हैं कि कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है और कंपनी करती क्या है। ज़ोमैटो जो है वो एक फूड ऑर्डरिंग ऐप है, जिससे कि यूज़र अपना घर बैठे फूड जो है वो ऑर्डर कर सकता है। और जो रेस्टोरेंट है, रेस्टोरेंट से वो कुछ फ़ीस चार्ज करते हैं। इससे जो है रेस्टोरेंट की जो सेल्स है वो इंक्रीज़ होती है, तो उनका एक्चुअली जो बिज़नेस है वो बढ़ता है। सो उनको इसलिए ज़ोमैटो का बेनिफिट लगता है। और दूसरे एंड में अगर देखें जो यूज़र है, तो यूज़र को अपना घर बैठे जो भी उनको फूड ऑर्डर करना है वो उनको घर बैठे मिल जाता है। दोनों ही साइड से ज़ोमैटो को अर्निंग होती है। ज़ोमैटो को जो सेकंड अर्निंग है वो होती है ज़ोमैटो प्रो करके सब्सक्रिप्शन जो है वो लोग ये देते हैं, जिसके अंदर वन ईयर की मेंबरशिप होती है। और इसके अंदर जो है वो जो डिलीवरी जो फ़ी लगती है वो फ्री नहीं है उसमें। इसमें क्या है, प्रो के अंदर कुछ एक्स्ट्रा डिस्काउंट दिया, दिया जाता है और उसके अलावा कुछ और बेनिफिट्स दिए जाते हैं। अगर इसके पीयर ग्रुप के ऊपर बात करें, स्विगी जो है वो जो मेंबरशिप देती है उसके अंदर जो डिलीवरी है वो हंड्रेड परसेंट फ्री होती है। ज़ोमैटो को जो तीसरी अर्निंग आती है वो आती है डाइन आउट से, जहाँ के कोई भी रेस्टोरेंट जो उस पर लिस्टेड हैं वहाँ पर आप सीट रिज़र्व कर सकते हैं और बाहर जाके खाना खा सकते हैं। इसके अंदर प्रीमियम कैटेगरी भी है, जैसे आप यहाँ ऐप के अंदर ये देखेंगे तो यहाँ पर जैसे रेडिसन ब्लू है, क्राउन प्लाजा है, इस तरीके से जो हायर प्रीमियम कैटेगरी है तो वहाँ पर भी आप बुक कर सकते हैं। और अगर उसमें कुछ आपके पास मेंबरशिप है तो उसमें डिस्काउंट आपको उसमें मिल जाता है। तो ये भी इनका एक अच्छा स्टेप है। ज़ोमैटो का जो एक और सोर्स ऑफ अर्निंग है वो है ज़ोमैटो हाइपर प्योर, जो कि बी टू बी सेगमेंट है, बिजनेस टू बिजनेस, जिसके अंदर जो भी इनके ऊपर लिस्टेड हैं हाइपर प्योर की वेबसाइट पर रेस्टोरेंट, तो ये उनको रॉ मटेरियल देते हैं। किसी भी रेस्टोरेंट की जो डेली की जो नीड होती है वो फ्रेश वेजिटेबल्स, फ्रूट्स और जो भी एसेंशियल चीज़ें उनको यूज़ होती हैं वो उनको चाहिए होती हैं, तो इसमें वो बल्क में डील करता है। तो ये भी एक उनका अच्छा एक सोर्स ऑफ इनकम है।
जोमेटो का बिज़नेस जो है वो इंडिया के अलावा अदर कंट्रीज़ में भी अभी चल रहा है। ये आपके सामने कंट्रीज़ हैं। अभी हमने जोमेटो के ऊपर बात करी है। अब थोड़ा सा हम जो है इस इंडस्ट्री जो है, इस सेक्टर को है, एक बार उसको हम देखते हैं। ये आपके सामने जो है कंपैरिजन है तीन कंट्रीज़ के बीच में, इंडिया, यूएस और चाइना के बीच में, जहाँ पर आपको स्टार्टिंग में देखिए पॉपुलेशन और उसके बाद में जो एक्सेस है इंटरनेट का और जो फूड इंडस्ट्री है ऑनलाइन डिलीवरी की मार्केट, उसका जो है इंडिया में देखिए 2.9 बिलियन यूएस डॉलर का है, जो कि यूएस में 49 यूएस बिलियन डॉलर और चाइना में यूएस के कंपैरिजन में डबल। रेस्टोरेंट फूड का जो कंजप्शन है आप वो भी देखेंगे इंडिया में एट टू नाइन परसेंट है, जबकि अदर कंट्रीज़ में ये फिफ्टी परसेंट के आसपास है। और थर्ड पॉइंट ये देखते हैं कि जो ऑनलाइन फूड डिलीवरी यूज़र्स हैं वो इंडिया में जो हैं वो फिफ्टी से फिफ्टी फाइव मिलियंस हैं, जबकि ये जो यूज़र्स हैं यूएस और चाइना में ये बहुत काफ़ी ज़्यादा हैं। ऑनलाइन डिलीवरी जो फूड है, जो यूज़र्स हैं वो इंडिया में अभी ओनली एट परसेंट है। आने वाले टाइम में ये जो ग्रोथ है, जैसे कि आप यूएस और चाइना में देख रहे हैं, तो आने वाले टाइम में, आने वाले तीन से पाँच सालों में ये चीज़ इंक्रीज़ होगी। लोग ऑनलाइन फूड जो ऑर्डर करते हैं वो इससे और अलग अलग सिटीज़ में, टायर टू टायर थ्री सिटीज़ में भी जोमेटो आने वाले टाइम में स्टार्ट करेगा, तो ये चीज़ इंक्रीज़ होगी। और अब वापस से एक बार जोमेटो पे ही फोकस करते हैं। ये आपके सामने एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस है उनका जो टोटल इनकम का है। 2019 में देखेंगे तो ये 88 परसेंट था, उसके अलावा 2020 में 48 परसेंट हुआ, उसके अलावा अभी जो रिसेंटली 2021 चल रहा है उसमें वो 24.8 परसेंट है। तो उनका जो एडवर्टाइजमेंट कॉस्ट है वो लास्ट टू ईयर से काफ़ी कम हुआ है। और इसके अलावा हम थोड़ा उनके जो बिज़नेस के ऊपर जो चार्जेस हैं एक बार वो देखते हैं। यहाँ पर जो उधर बीस के अंदर जो कमीशन वो चार्ज करते थे वो forty three point six rupees था, अब जो है वो ट्वेंटी वन में सिक्सटी टू रुपीज़ चार्ज करते हैं। तो यहाँ से उनकी जो इनकम है वो इंक्रीज़ हुई है। डिलीवरी चार्जेस जो है वो पहले फिफ्टीन रुपीज़ था, अब वो ट्वेंटी सेवन के आसपास है। डिलीवरी कॉस्ट ये उनको फिफ्टी टू रुपीज़ का लॉस होता था, अब वो जो लॉस है वो फोर्टी फाइव हुआ है, तो उसके कंपैरिजन में यहाँ पर कम लॉस हो रहा है। और जो डिस्काउंट जो आपने कभी ऑर्डर किया है फूड तो आपने देखा होगा फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट जो डिस्काउंट रहता है उनका, तो डिस्काउंट में जो उन्होंने दिया है वो पहले ट्वेंटी वन परसेंट का डिस्क ट्वेंटी वन रुपीज़ का जो डिस्काउंट दिया 2020 में, वो अब 2021 में एट रुपीज़ का लॉस है उनको डिस्काउंट के ऊपर। और अदर कॉस्ट है वो दोनों सिमिलर हैं। तो ओवरऑल देखेंगे तो जो उनका थर्टी रुपीज़ लॉस से है, वो ट्वेंटी रुपीज़ के यहाँ प्रॉफिट में है। ये लास्ट एक कंपैरिजन है दो मतलब 2020 और 2021 का। और जितनी भी ये फूड ऑर्डरिंग ऐप है तो इसके अंदर जो एक टर्म यूज़ की जाती है A O V average order value, मतलब कि कोई भी कस्टमर जो है वो कितने का एक ऑर्डर प्लेस कर रहा है, जो कि 2020 में था टू सेवेंटी एट रुपीज़ था, 2021 के अंदर ये थ्री नाइन्टी सिक्स रुपीज़ हुआ। तो यहाँ से ये एक साल के अंदर काफ़ी जंप था, जिसके पीछे थोड़ा रीज़न कोविड में जब लॉकडाउन वगैरह था तो सभी लोग ऑनलाइन फूड लोगों ने काफ़ी ऑर्डर किया, ये वो है। कुछ रिपोर्ट्स हैं जिसमें कि 2000 आने वाले टाइम में तीन से पाँच सालों में ये 2020 के कंपैरिजन में आ, मतलब काफ़ी इंक्रीज़ रहेगा, अप्रॉक्सीमेट 320 से लेके 350 के आसपास रहेगा। तो वो भी कंपनी के लिए एक काफ़ी अच्छी चीज़ है। और अब हम पीयर कंपैरिजन देखते हैं कि इंडिया में जो है मेनली फूड ऑर्डरिंग दो ही ऐप ज़्यादा डोमिनेंट उसमें है। एक है जोमेटो जिसके ऊपर हम हम अभी बात कर रहे हैं, सेकंड स्विगी है। तो सिटीज़ की अगर प्रेजेंट की बात करें तो अप्रॉक्सीमेट दोनों सिमिलर ही है, 500 प्लस सिटीज़ में ये है। उसके बाद में 2019-20 में जो उनका जो कमीशन है, रेट्स जो रहे हैं वो दोनों के ही वो भी सिमिलर ही हैं, 20 परसेंट दो हज़ार उन्नीस में, 2020 में बाईस परसेंट। और ये इनकी वैल्यूएशन अगर बात करें फरवरी 2021 में तो ये five point four billion USD है और ये 5.0। मार्केट शेयर जो है वो जोमेटो और स्विगी का भी बिल्कुल सिमिलर जैसा ही है, 45% और यहाँ पर 47%। और रेवेन्यू भी ठीक है और लॉसेस भी दोनों के जोमेटो के थोड़े यहाँ कम हैं, स्विगी के थोड़े भी यहाँ पर ज़्यादा हैं। इंडिया के अंदर जो है फूड ऑर्डरिंग का जो कल्चर है वो अब से कोई पाँच से आठ साल पहले स्टार्ट हुआ था और इसके अंदर जोमेटो ने इससे पहले उबर ईट जो इंडिया का बिज़नेस था वो भी एक्वायर किया था। तो ये कुछ कुछ ऐसा भी हो सकता है आने वाले टाइम में जो भी टेलीकॉम सेक्टर में हुआ, जो कि काफ़ी पाँच छः प्लेयर थे, वो करते करते आप आखिरी में अभी दो तीन ही बचे हैं। तो इसी तरीके से जोमेटो हो चाहे वो स्विगी हो, वो जो अपना कैश बर्न है कस्टमर को एक्वायर करने में और डिस्काउंट देने में, वो आने वाले टाइम में बहुत लिमिटेड हो जाएगा। दो से तीन सालों के अंदर जोमेटो हो चाहे स्विगी हो, वो प्रॉफिट में आने की पूरी कोशिश करेंगी।
चलिए अब जोमेटो का अब शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। म्यूचुअल फंड के पास जो है वो 4.4 परसेंट का स्टेक है। उसके अलावा जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं उनके पास 9.87 परसेंट है। उसके अलावा जो फॉरेन कंपनीज़ हैं उनके पास 57 परसेंट का स्टेक है, सबसे ज़्यादा इन्वेस्टेड है। इन्फो एज के पास जो है वो आईपीओ से पहले 18.5 परसेंट था, जो कि उन्होंने 3.3 परसेंट के आसपास डाइल्यूट किया था आईपीओ में, जिसकी वैल्यूएशन 750 करोड़ के आसपास थी। उसके अलावा उबर 7.80 और आपका सामने है कंपनीज। आने वाले टाइम में जब भी एक जो कंपनीज़ हैं ये अगर स्टेक सेल करती हैं तो जोमेटो के जो स्टॉक पर है थोड़ा बहुत डाउनसाइड आ सकता है। और अब चलिए एक बार कंपनी का जो स्टॉक का चार्ट है एक बार वो देखते हैं। ये आपके सामने जोमेटो का स्टॉक का चार्ट है लास्ट सिक्स मंथ का। आईपीओ जो अलॉटमेंट हुई थी वो सेवेंटी सिक्स रुपीज़ के आसपास हुई थी और ये लिस्टिंग के टाइम पे अप्रॉक्सीमेट one thirty five one forty के आसपास था और अभी जो उसका रिसेंटली हाई था वो वन फिफ्टी रुपीज़ के आसपास था और अभी राइट now जो है वो वन थर्टी टू रुपीज़ के आसपास है। आज के अपने इस वीडियो के अंदर हमने जोमेटो कंपनी के ऊपर बात की और साथ ही हमने ऑनलाइन फूड इंडस्ट्री के ऊपर बात की है। जोमेटो आने वाले एक से दो साल के अंदर प्रॉफिट में नहीं आएगी। जो इंडस्ट्री है वो ग्रोथ करेगी आने वाले दो से तीन सालों के अंदर। और अगर जोमेटो के अंदर इन्वेस्टमेंट का देखा जाए तो कम से कम आपका टाइम दो से तीन साल का होना चाहिए। और जब भी आपको डिप्स मिले या स्टॉक के अंदर कभी कोई प्रॉब्लम आती है तो अपने पूरे पोर्टफोलियो का टेन परसेंट ही उसमें इन्वेस्ट किए। और अभी देखते हैं सितंबर क्वार्टर के जो रिज़ल्ट आते हैं वो कैसे आएंगे। वीडियो के अंदर जो हम थोड़े ज़्यादा डिटेल में नहीं इसमें गए हैं। इसके अंदर काफ़ी कुछ पोर्शन है जो कि एक है जोमेटो क्लाउड किचन, वो इस वीडियो में हमने कवर नहीं किया है। आने वाले टाइम में वापस से इसके ऊपर हम एक वीडियो और बनाएंगे तो वो चीज़ हम उसमें डिस्कस करेंगे। Thank you so much. Hope video आपको पसंद आई होगी। जोमेटो का क्या बिजनेस मॉडल है उसको समझने में आपको हेल्प हुई होगी। Thank you so much.